Nihongomax ने पार्टनर किया है अनअकैडमी के साथ। Japanese language courses अब आप बिगनर और एडवांस लेवल दोनों लेवल सीख सकते हैं अनअकैडमी प्लेटफॉर्म के साथ। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। आज का वीडियो है रोड मैप जो बिगनर्स को चाहिए होता है, बिल्कुल स्टार्टिंग से हम Japanese language कैसे करें। जैसे फॉर एग्जांपल सबसे पहले स्टूडेंट सोचते हैं कि हमें हीरागाना और काताकाना सीखना पड़ेगा पहले, तभी हम Japanese language को स्टार्ट कर पाएंगे। तो नहीं, ये एक छोटा सा एक टिप है, बहुत ही इंपॉर्टेंट ट्रिक है कि आप पहले साउंड्स को सीखिए, जैसे कि कुरुमा, इए, किनोको, इस तरह से साउंड्स को सीखने से हीरागाना और काताकाना बहुत आसान हो जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले टिप नंबर वन, हमें सबसे पहले साउंड्स को सीखना है, जैसे कि मैंने आपको अभी बताया। ठीक है, हीरागाना सीखना, काताकाना सीखना बिल्कुल भी मुश्किल नहीं रह जाता अगर आप साउंड्स के साथ उन वर्ड्स को कंबाइन करना सीख जाते हैं, जो कि लगभग आपका एक हफ्ता या दो हफ्ते का टाइम लेता है। और उसके बाद आप हीरागाना और काताकाना को बड़ी आराम से, बड़ी आसानी से सीख सकते हैं। जैसे इंग्लिश के अल्फ़ाबेट्स होते हैं ए बी सी डी, छब्बीस अल्फ़ाबेट होते हैं, इसी तरह से काताकाना और हीरागाना के सिर्फ पैंतालीस या छियालीस आपको अल्फ़ाबेट सीखने हैं और आप वर्ड फॉर्मेशन सीख जाएंगे, जिसमें आपको लगभग एक महीना या डेढ़ महीने का टाइम लगेगा। अब बात आती है, सबसे पहले हम बेसिक में क्या आता है उसको समझते हैं। बेसिक में आता है आपकी वर्ब फॉर्म्स, एडजेक्टिव्स। जैसे कि मैं रोज़ सुबह आठ बजे ऑफिस जाता हूँ, तो इसमें वर्ब आ गई है टू गो, जाता हूँ। ठीक है, तो ये एडजेक्टिव्स और वर्ब्स का कॉम्बिनेशन आपको बेसिक सेंटेंस फ्रेम करने में हेल्प करता है, जो कि आपको एन फाइव का टारगेट अचीव करने में हेल्प करता है। N five, N four, N three, N two, N one ये क्या है, ये आप गूगल पर सर्च कीजिए, बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मैं फटाफट से आपको बता देता हूँ कि Japanese language प्रोफिशिएंसी लेवल के पांच लेवल्स होते हैं, जिसमें बेसिक शुरू होता है एन फाइव से, उसके बाद N four, N three, N two. काफ़ी सारे स्टूडेंट्स इसको पहले से ही जानते हैं, तो मैं इसके ऊपर ज़्यादा टाइम नहीं लगाऊंगा। हमारा मेन टारगेट होता है जॉब का, मतलब ज़्यादातर जो स्टूडेंट्स सीखते हैं Japanese language वो जॉब के लिए सीखते हैं या फिर वो Japan जाके फर्दर स्टडीज़ करना चाहते हैं। आ, उसका भी टारगेट जॉब ही होता है, चाहे वो इंडिया में हो चाहे वो Japan में हो। तो इसके लिए आपको at least N three N two तक का टारगेट रखना चाहिए। ठीक है, लेकिन स्टूडेंट सोचते हैं कि एन फाइव ही मुझे काफ़ी मुश्किल लग रहा है, लगभग तीन महीने चार महीने हो गए मुझे, अभी मैंने हीरागाना ही सीखा है, काताकाना ही सीखा है, तो मैं कहाँ एन थ्री एन टू तक पहुँच पाऊँगा, कैसे जॉब ले पाऊँगा। तो देखिए, स्टार्टिंग में मैं कहूँगा कि टाइम लगता है। आप ऐसा मत सोचिए कि मुझे स्टार्टिंग में बहुत टाइम लगा तो आगे भी और ज़्यादा टाइम लगेगा, एडवांस लेवल्स हैं। नहीं, एडवांस लेवल्स में अगर आपने बेसिक अच्छी तरह से किया हुआ है तो ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। अगर आपने एन फाइव एन फोर अच्छी तरह से किया हुआ है, डिसिप्लिन के साथ पढ़ा हुआ है, तो आगे जाके एन थ्री एन टू में भी आपको उन्हीं चीज़ों को रिपीट करना है और रिपीट करने के बाद थोड़े से एडवांस एक्सप्रेशंस को ऐड करना है। आजकल सिलेबस हर जगह अवेलेबल है, जैसे कि nihongomax डॉट कॉम पर अगर आप जाएंगे तो पूरा लेवल्स के हिसाब से डिवाइडेड आपको क्लासेस मिलेंगी।
आ, सब कुछ listening, कॉम्प्रिहेंशन, वोकेबलरी, पैसेज सब कुछ मिल जाएगा। और आप अपना डिवीजन के हिसाब से पढ़ सकते हैं, उसमें टाइम डिवाइड करके दिया हुआ है, ठीक है। आपको बाहर से कोई भी बुक वगैरह परचेज करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, हिंदी एक्सप्लेनेशंस के साथ सब कुछ समझाया हुआ है। तो मटेरियल बहुत है, इन्फॉर्मेशन बहुत है, Japanese language सीखना अब बहुत आसान हो गया है। पहले के ज़माने में हुआ करता था कि पहले हमें बुक्स अरेंज करनी है, पहले हमें ऑडियोज़ अरेंज करने हैं, फिर JLPT का कोई सैम्पल पेपर नहीं है, ठीक है। तो लेकिन अब इन्फॉर्मेशन इतनी आ गई है कि आपको सैम्पल को देख देख के समझ आ जाएगा कि कितना स्कोप है, आ, मतलब मुझे किस लेवल तक अचीव करना है और उसके बाद कौन सा लेवल अचीव करना है, ठीक है। तो देखिए लॉन्ग रन जो होती है, जो लंबी रेस होती है, वो पहले कदम से शुरू होती है। तो आप अभी एन टू एन थ्री या जॉब वगैरह के बारे में ना सोच के अगर आपने एन फाइव को ही अच्छी तरह से करा तो आप में इतना कॉन्फिडेंस आएगा कि अपने आप आप समझ जाएंगे कि एन फोर एन थ्री आगे के लेवल्स को किस तरह से मुझे कंप्लीट करना है। अब बात आती है, एक बार आपने वर्ब सीख ली, एडजेक्टिव सीख लिए, वर्ब की फॉर्म्स बनानी सीख ली, बनानी नहीं होती, ये अगे, अगेन एक बहुत गलत स्टेप स्टूडेंट्स लेते हैं कि वर्ब की फॉर्म किस तरह से बनती है उसके रूल्स याद करने की कोशिश करते हैं। लेकिन क्या हम हिंदी बोलते हुए या इंग्लिश बोलते हुए फॉर्म के बारे में सोचते हैं? नहीं। क्यों? क्योंकि हमें बहुत सारी प्रैक्टिस हो चुकी है। तो जितनी भी आपने वर्ब सीखी हैं, चाहे आपने सिर्फ दस वर्ब सीखी हुई हैं, उनकी दो फॉर्म तीन फॉर्म सीख ली हैं, तो उसको बस प्रैक्टिस कीजिए, उसको बस बोलिए। आगे जाके आपको ये प्रैक्टिस हो जाएगी कि जब भी नया वर्ड आता है, नई वर्ब आती है या नया उसका फॉर्म आता है मेरे सामने, तो मुझे बस उसको बोलना है और उसका मीनिंग समझ के उसको याद रख लेना है। अपने आप याद हो जाता है दो या तीन बार रिपीट करने के बाद। तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मैं आपको दे रहा हूँ। अगर आप इन छोटी छोटी बातों को मिस आउट कर देंगे तो आपका पाथ अलग हो जाएगा, ठीक है। आपकी Japanese language की लर्निंग काफ़ी मुश्किल हो जाएगी। तो Japanese language की लर्निंग को आसान और फास्ट बनाने के लिए अगर आप पहले से ही इन चीज़ों की प्रैक्टिस कर लेंगे तो आगे जाके आपको एक एक लेवल एक एक लेवल पार करने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। उसके बाद आता है एन फोर एन थ्री, जिसमें आपकी रीडिंग की काफ़ी सारी रिक्वायरमेंट होती है। अब एक बार आपको सेंटेंस रीड करने आ गए, मेन बेसिक मीनिंग निकालना आ गया, तो आप लॉन्ग सेंटेंसेस को भी आप ट्रांसलेट करने की एबिलिटी आ जाएगी। तो एक बार बस वो आ गई तो उसके बाद आपको एन फोर एन थ्री पार करने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। Similar is the case with chokai, यानी कि listening. listening में भी अगर आपको पहले एन फाइव के सेंटेंसेस को बोलना, उनको रिपीट करना, अपनी आवाज़ को खुद सुनना, ठीक है, listening के क्वेश्चंस को धीरे धीरे दो बार तीन बार रिपीट करके सुनना अगर आ गया तो बस सेम ही प्रैक्टिस आपकी एन फोर और एन थ्री और एन टू में कंटिन्यू रहती है। देखिए एक बार आ, अगर आप इस तरीके से करने की कोशिश करेंगे तो एक बड़ी ही सरप्राइजिंग बात है कि एन फाइव एन फोर बल्कि ज़्यादा सॉरी एडवांस लेवल यानी कि एन थ्री एन टू बल्कि ज़्यादा आसान है।
Compare to N five N four basic level के सीखने, क्योंकि बेसिक लेवल में हमें तरीका नहीं पता होता तो हम उस मुश्किल तरीके को अपना लेते हैं जो हमें टीचर्स या आ, लोग गाइड करते हैं जिन्होंने खुद बहुत मुश्किल से Japanese language सीखी है लगभग तीन चार साल लगा के, ठीक है। तो अगर आपने इन तरीकों को फॉलो किया कि बेसिक ही है चाहे, लेकिन वो सेंटेंस को मुझे अपने आप बोलना है, खुद सुनना है, खुद रिवाइज करना है, और इसी तरह से बस वो एडवांस का सेंटेंस उससे थोड़ा सा बड़ा ही होगा, ठीक है। तो आप एडवांस लेवल भी उतनी ही फास्ट कर पाएंगे और आपको वो बल्कि ज़्यादा आसान लगेंगे। तो I hope इन छोटी छोटी टेक्निक्स से आप अपनी पढ़ाई को स्टार्ट करेंगे। और फिर से मैं कहूँगा nihongomax डॉट कॉम में ये मैंने बहुत सारी गाइडेंस और भी आपको दी हुई है, हर एग्जाम्पल के साथ आपको मोटिवेट किया है कि आप घबराइए मत, आप सिमिलर एग्जाम्पल्स को दो तीन बार अगर रीड करेंगे, अपनी वॉइस में खुद बोलेंगे तो आपको ये आ जाएगा, और हर चीज़ का मीनिंग भी समझाया हुआ है। तो आई वो I hope इस वीडियो से आपको काफ़ी कुछ आ, सीखने को मिला होगा कि Japanese language में हमें फास्ट कैसे पढ़ना है। और रोड मैप जो है वो अभी मैंने आपको सिर्फ एन थ्री एन टू तक का ही बताया, एन वन का भी सेम ही है। अगर आप उसको टारगेट करना चाहते हैं तो उसमें बस लेंथ को बढ़ाना पड़ेगा आपको, मटेरियल को बहुत ज़्यादा मतलब बहुत ज़्यादा मटेरियल यूज़ करना पड़ेगा, लेकिन वो बात की बात है, आप अपने आप ही समझ जाएंगे अगर आपने एन फोर और एन फाइव को अच्छी तरह से कंप्लीट किया हुआ है। So stay tuned with Nihongomax. Thank you so much.